हेलो एंड गुड मॉर्निंग दोस्तों। कल एक टॉपिक पे मैंने वीडियो बनाया था ऐड और पीआर में डिफरेंस पे। अब इसी विषय से एक जो सवाल निकल कर सामने आता है कि बहुत सारे छात्र मित्रों को, स्टूडेंट को ये दिक्कत होती है कि कैरियर के रूप में वो ऐड को चुने या पीआर को चुने, किस क्षेत्र में जाएँ। दोनों ही क्षेत्र काफ़ी अच्छे हैं, दोनों में ही फ्यूचर काफ़ी सिक्योर है, रिस्पॉन्सिबिलिटी काफ़ी है, सैलरी भी अच्छी है। लेकिन मैं फिर लगा कि कुछ अगर डिफरेंस की बात हो रही है तो दोनों क्षेत्रों में किसे चूज़ करना चाहिए, इस पे भी एक व्यवहारिक बातें होनी चाहिए। और थोड़ा आज ऑफिस के लिए, कॉलेज के लिए पहले निकल चुका हूँ, तो मुझे लगा कि 10 मिनट इस पे समय दिया जाना चाहिए। तो सबसे पहले मैं ये बता दूँ कि ऐड और पीआर दोनों जो क्षेत्र है काफ़ी प्रॉमिसिंग है। अगर किसी को क्रिएटिविटी में बहुत इंटरेस्ट है, अपनी बातों को कम से कम शब्दों में कहने की उसके पास क्षमता है और इनोवेटिव है, चीज़ों को रीड करता है, अपडेट करता है, उसे मल्टीमीडिया का अच्छा ज्ञान है, उसमें ग्राफिक्स है, साउंड्स हैं, उसे ब्रांड की रिकॉग्निशन है, पब्लिक परसेप्शन की समझ है, तो वो ऐड उसके लिए बेस्ट है। और मैं बता दूँ, ऐड में अपॉर्चुनिटी कंपेरेटिव टू पीआर ज़्यादा है। ऐड में आप अपना स्टार्टअप भी कर सकते हैं, पीआर में भी कर सकते हैं, लेकिन ऐड में थोड़ा ज़्यादा ईजी है, आप एजेंसी वगैरह खोल सकते हैं। ऐड में यह भी है कि आगे जाकर इसमें पैकेज वगैरह बहुत अच्छा होता है और जो ऐड के लिए स्क्रिप्ट लिखते हैं, जिनको ऐड में काफ़ी अच्छी पकड़ है, उसे काफ़ी अच्छा पैकेज मिलता है। लेकिन ऐड में चुनौतियां ज़्यादा है, आपको हमेशा अपडेट होना पड़ेगा, इनोवेटिव होना पड़ेगा, साथ ही अपनी बातों को कैसे कम से कम शब्दों में कह दे ये आपको जानना पड़ेगा। आप देखते हैं कि ऐड में 10 सेकेंड, 15 सेकेंड, 20 सेकेंड तक आप अपनी बातें कह देते हैं और क्रिएटिव है। और ऐड में भी सिर्फ केवल इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का नॉलेज होना मतलब ठीक है, लेकिन अगर प्रिंट में ऐड कैसे निकालें, मोबाइल पे कैसे ऐड दें, मैसेज के थ्रू कैसे ऐड दें, तो ऐड में कई सारे विधाएं हैं, कई सारे अलग-अलग विधाएं हैं, सारे को जानना होगा तो आपके लिए ये अच्छा क्षेत्र है। रही बात अगर पीआर की, इसके तुलना में अगर लें तो पीआर में यह है कि आप किसी ऑर्गेनाइजेशन, किसी व्यक्ति या किसी फर्म के लिए आप इमेज बिल्डिंग का काम करते हैं, किसी ब्रांड के लिए इमेज बनाने का काम करते हैं, तो इसमें भी पावर बहुत है। लेकिन इसमें थोड़ी सी जो ये है कि आपको किसी के अंडर काम करना होता है। क्रिएटिव में भी आप अंडर होते हैं, लेकिन उस तरह से अंडर नहीं होते हैं कि आपको लाइन बाय लाइन कोई गाइड करता है। पीआर में आपको थोड़ा सा ज़्यादा अंडर में होता है, यानी किसी के अंदर काम करना पड़ता है। प्लस पीआर में यह भी है कि आपको लिखना पढ़ना अच्छी तरह से आना चाहिए, कंटेंट राइटिंग पर कमांड होना चाहिए, कैसे लिखना है, इमेज बिल्डिंग कैसे होगा, क्या शब्द चुनना है, क्या फोटोग्राफ होगा, कैसे प्लेसमेंट होगा, और पब्लिक डीलिंग का नॉलेज अच्छा होना चाहिए, यानी कि आप लोगों से मिलने जुलने में इंटरेस्ट लें, उनके साथ क्वालिटी टाइम स्पेंडिंग में इंटरेस्ट लें, आप नए नए अलग अलग प्रोफाइल के लोगों से, जिसमें कोई बहुत अमीर हो सकता है, कोई बहुत नीचे तबका का भी हो सकता है, यानी अलग अलग लोगों से, अलग अलग सोशियो इकोनॉमिक बैकग्राउंड के लोगों से आपको मिलने के लिए आ, मतलब हिचकिचाहट नहीं होनी चाहिए। उसके बाद आपको मीडिया में आप जब काम करेंगे तो पहचान भी आपको अच्छी खासी बनानी पड़ेगी, क्योंकि पीआर में बहुत ये काम करता है। आप जिस फर्म को रिप्रेजेंट करेंगे उसकी एक्सपेक्टेशन बहुत होगी आपसे। एड में आप थोड़े फ्री होके काम करते हैं, एक बार किसी फर्म के लिए बना दिए तो आप अगले फर्म के लिए बनाते हैं, लेकिन इसमें आप कंटिन्यूअस अगर एक फर्म के लिए आप काम कर रहे हैं साल दो साल या ज़्यादा, तो एक्सपेक्टेशन काफ़ी होती है कि आप अच्छा इमेज बिल्डिंग का काम करेंगे। तो पीआर है, लेकिन पीआर में यह है कि अथॉरिटी थोड़ा सा एडमिनिस्ट्रेटिव जॉब है, तो आपके अंडर कई लोग होंगे। एड में क्रिएटिव जॉब है तो वो टीम वर्क की तरह होता है, लेकिन इसमें आप थोड़ा बॉसिज्म वगैरह चलता है, एक ऑफिस का कल्चर है वो पूरा पीआर में आपका होता है, और एक फीलिंग आती है कि आप एक एडमिनिस्ट्रेटिव पोस्ट पर हैं। तो अगर फीलिंग आपको बड़ी लेनी है, ऑफिसर वाली लेनी है, एडमिनिस्ट्रेशन वाले लेना है, तो पीआर आपके लिए अच्छा है। आपका कम्युनिकेशन स्किल अच्छा है, आप अच्छा बोलते हैं, अच्छा लिखते हैं और अच्छा अभिव्यक्ति है, आप सिचुएशन को हैंडल करना जानते हैं, एडवर्स सिचुएशन का। पीआर में यह भी होता है कि डैमेज कंट्रोल भी किया जाता है कई बार, जैसे रेलवे का कोई पीआर है, रेलवे में एक्सीडेंट हो गया कहीं पे ट्रेन, तो कई लोग आप पे गुस्सा करके भी पूछ सकते हैं, कई पत्रकार आपसे सवाल पूछ सकते हैं। तो इस तरह के एडवर्स सिचुएशन के साथ खेलना आपको आता है या आप इंजॉय करते हैं इस तरह के सिचुएशन को हैंडल करना, तो PR is one of the best career for you. Ad में कैरियर आपको विदेश तक भी लेके जा सकता है, पीआर में विदेश घूमने जा सकते हैं, लेकिन कैरियर उस तरह का नहीं है कि आप विदेश में जाके वहाँ फिर किसी कंपनी का कर सकते हैं, वो नेक्स्ट टू द लेवल है, लेकिन एड में थोड़ी संभावना ज़्यादा है। और एड में आपको एक आकर्षण यह है कि आप बड़े-बड़े ब्रांड के साथ काम करते हैं आपके टीम में, और बड़े-बड़े ब्रांड के साथ इंडोर्स करते हैं, मूवमेंट आपका खूब है। पीआर में उस तरह का बहुत मूवमेंट नहीं है, लेकिन ऐसा नहीं है कि यहाँ भी आप लोगों से यहाँ भी मिलते हैं। तो दोनों की अपनी खूबसूरती है और दोनों की अपनी अपनी ग्रोथ की स्ट्रेटजी है, अपनी अपनी ग्रोथ का स्किल है। आपको जो पसंद है वो आप करिए। अगर आप अच्छा लिखना पढ़ना चाहते हैं, अच्छा बोलना चाहते हैं, तो आपके लिए पीआर ठीक है। लेकिन आप कम शब्दों में अपनी बात कहना चाहते हैं, आप छोटे से छोटे चीज़ों को कैसे मैनेज किया, क्रिएटिव आदमी हैं, आपको मल्टीमीडिया अच्छा आता है, आपको एडिटिंग वगैरह अच्छा आता है, आपको स्क्रिप्ट राइटिंग अच्छी आती है, तो ऐड आपके लिए बेस्ट है। और डिजाइनिंग, प्लेसमेंट, कोरल ड्रॉ, फोटोशॉप, ये सब सॉफ्टवेयर पे भी आप काम जानते हैं, तो आपके लिए सॉरी ऐड बहुत अच्छा है। तो कुल मिलाकर ये बातें थी जो मुझे लगा कि आज इस पर बात कर लेते हैं, ताकि जिनको कैरियर के रूप में दोनों में से कोई चुनना है तो उनके लिए ये वीडियो कारगर हो सकता है। एडवर्टाइजमेंट में गवर्नमेंट सेक्टर में जॉब कम है, पीआर में गवर्नमेंट सेक्टर में भी अच्छा खासा जॉब है। हर जो कंपनियां हैं, जैसे ऑयल इंडिया लिमिटेड है, बीसीसीएल है, Bharat cooking coal India limited, मैं दो चार नाम ले रहा हूँ, हर मिनिस्ट्री, हर गवर्नमेंट, सब जगह पीआर का पोस्ट है। तो गवर्नमेंट सेक्टर में भी जॉब है, प्राइवेट सेक्टर में जॉब है। एडवर्टाइजमेंट में ज़्यादातर जो रोजगार है वह प्राइवेट सेक्टर में ही है। तो कुल मिलाकर ये थोड़ी जानकारी थी, और अगर कुछ और भी इसमें अगर आपको जानना है तो आप मुझे बता सकते हैं। तो फिर मिलते हैं इसी तरह से महत्वपूर्ण विषय के साथ।
बाय बाय, और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, लाइक भी।